Hello students, NK Mittal law class में आपका स्वागत है। जैसा कि आपको पता चल ही रहा है कि हमारी तरफ से यहाँ पर आज NCERT का History का class 6 का chapter4 आरंभिक नगर स्टार्ट करवाया जा रहा है। इससे पहले के जो लेसन हो चुके हैं आप उन्हें ज़रूर अटेंड करिए, वो क्लासेस आपके लिए काफ़ी बेनिफिशियल रहेंगी। और आप इस लेसन को पहले से ही रीड कर चुके होंगे। आज हम यहाँ पर इससे रिलेटेड कुछ MCQs आपके सामने लेकर आए हैं, कुछ क्वेश्चन आंसर आज हम लेकर आपके सामने आए हैं। और मैं पहले ही बता दूं आपको कि यहाँ आप जब क्लासेस अटेंड करेंगे तो जो आपके एग्ज़ाम्स पर्पस हैं उनके लिए भी काफ़ी ज़्यादा बेनिफिशियल रहेगी क्लास। तो चलिए फिर अपनी आज की क्लास स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन रिलेट करता है हड़प्पा सभ्यता के नगरों की विशेषता के बारे में, आपको सही कथन बताना है। तो पहला पॉइंट है, पहला स्टेटमेंट है, इन नगरों में से कई को दो या इससे ज़्यादा हिस्सों में विभाजित किया गया। प्राय पश्चिम भाग छोटा था लेकिन ऊंचाई पर बना हुआ था और पूर्वी हिस्सा बड़ा था लेकिन निचले इलाके में था। ऊंचाई वाले भाग को पुरातत्वविदों ने नगर दुर्ग कहा और निचले हिस्से को निचली नगर कहा गया है। अब एक बात समझिए, एक क्वेश्चन में से आपको कई सारे अपने हाईलाइट्स मिल चुके हैं। जैसे कि हड़प्पा सभ्यता के नगरों की विशेषता की बात आ रही है तो इन नगरों को कईयों को दो या इससे ज़्यादा हिस्सों में विभाजित किया गया। प्राय पश्चिम वाला जो भाग है वो छोटा था लेकिन ऊंचाई पर बना हुआ था और पूर्वी हिस्सा बड़ा था पर वो निचले इलाके में था और ऊंचाई वाले भाग को पुरातत्वविदों ने नगर दुर्ग कहा है। ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि नगर दुर्ग मतलब कहाँ पर है और निचले हिस्से को निचली नगर कहा गया है। ये तीनों स्टेटमेंट सही हैं। इसी के साथ आप कुछ बातें और जान लीजिए हड़प्पा सभ्यता से संबंधित। लगभग 150 साल पहले पंजाब में पहली बार रेलवे लाइनें बिछाई जा रही थी, तब इस काम में जुटे इंजीनियरों को अचानक हड़प्पा पुरास्थल मिला जो कि आधुनिक पाकिस्तान में है। नगरों का आरंभ, ये क्वेश्चन एक बहुत पूछा जा सकता है कि नगरों का आरंभ यहाँ पे कब हुआ था, तो नगरों का आरंभ यहाँ पे 4700 वर्ष पूर्व हुआ है। क्वेश्चन, कुछ नगरों के नगर दुर्ग में, नगर दुर्ग अभी आपको शब्द, अब अजनबी शब्द नहीं रह गया, अभी हम इसके विषय में जान चुके हैं। कुछ नगरों के नगर दुर्ग में कुछ खास इमारतें बनाई गईं। फॉर एग्जाम्पल, मिसाल के तौर पर मोहनजोदारो। अब मैंने आपसे जो क्वेश्चन रखा है यहाँ पे वो रिलेट करता है मोहनजोदारो से। उसमें एक खास तालाब बनाया गया, इस तालाब को क्या नाम दिया गया? इसे पुरातत्वविदों ने महान स्नानागार नाम दिया। क्या नाम दिया? महान स्नानागार नाम दिया। और इससे संबंधित ही कुछ बातें आपसे पूछी गई हैं। इस महान स्नानागार, इस तालाब से संबंधित कुछ बातें आपसे पूछी गई हैं। इस तालाब को बनाने में ईंटें और प्लास्टर का इस्तेमाल किया गया। इस सरोवर में दो तरफ से उतरने के लिए सीढ़ियां बनाई गई और चारों ओर कमरे बनाए गए। दोनों स्टेटमेंट सही हैं या फिर कभी ऐसा कुछ हुआ ही नहीं है। अब बताइए आपका क्या आंसर होगा। मैं पहले भी बता चुकी हूँ, ये आपका mock test है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर आ चुके हैं जो कि आपके एग्जाम पर्पज से भी आपके लिए काफ़ी बेनिफिशियल रहेंगे। तो अपना आंसर आप करते चलिए। तीनों बातें यहाँ पर, ये सभी बातें यहाँ पर सच हैं और कुछ बातें आपको इसके साथ में मैं नोट करवा रही हूँ।
जो तालाब था ये वाला मोहनजोदारो में खास तालाब बनाया गया था जिसे पुरातत्वविदों ने महान स्नानगृह कहा था। तो ऊपर के दो स्टेटमेंट तो हम कवर कर चुके हैं, एक पॉइंट और इसमें नोट कर लीजिए आप, सरोवर के बारे में ही है। इसमें भरने के लिए पानी कुएं से निकाला जाता था और उपयोग के बाद इसे खाली कर दिया जाता था। तो देखिए स्टेटमेंट सही तरीके से आपको पता होनी चाहिए, कहीं कई बार ये ट्रू और फॉल्स के रूप में भी पूछे जा सकते हैं ये। चलिए क्वेश्चन, कालीबंगा और लोथल जैसे अन्य नगरों में जहां संभवतः यज्ञ किए जाते होंगे वहां अग्निकुंड मिले हैं। तो क्वेश्चन बनता है अग्निकुंड संभवतः कहाँ से मिले हैं? कालीबंगा और लोथल जैसे अन्य नगरों में जहां संभवतः यज्ञ किए जाते होंगे वहां अग्निकुंड मिले हैं। बड़े बड़े भंडार गृह कहाँ से मिले हैं? हड़प्पा, मोहनजोदारो और लोथल जैसे कुछ नगरों में बड़े बड़े भंडार गृह मिले हैं। तो हाँ, ये दोनों बातें सत्य हैं। सही कथन बताएं। हड़प्पा के नगरों में घर आमतौर पर एक या दो मंजिला होते थे। देखिए हड़प्पा नगर की बात आ गई, उसकी कुछ विशेषताएं पूछी जा रही हैं, स्टेटमेंट के रूप में आंसर करना। हड़प्पा के नगरों में घर आमतौर पर एक या दो मंजिला होते थे। घर के आंगन के चारों ओर कमरे बनाए जाते थे। अधिकांश घरों में एक अलग स्नानगृह होता था और कुछ घरों में कुएं भी होते थे। कई नगरों में ढके हुए नाले थे, इन्हें सावधानी से सीधी लाइन में बनाया जाता था। बताइए कौन सा स्टेटमेंट सही है? क्या केवल पहला नंबर का जो स्टेटमेंट है वो ही सही है, या फिर दोनों पहला और दूसरा ही दोनों सही हैं, या पहला और तीसरा सही है दूसरा गलत है, या फिर तीनों ही सही हैं? बताइए। अब तक तो आपने आंसर कर लिया होगा, इसके तीनों ही स्टेटमेंट सही हैं और कुछ बातें आप इसमें और भी ऐड कर सकते हैं। हर ना अभी हम बात कर रहे थे कई नगरों में ढके हुए नाले थे, इन्हें सावधानी से सीधी लाइन में बनाया जाता था। हर नाली में हल्की ढलान हुआ करती थी ताकि पानी आसानी से बह सके। अक्सर घरों की नालियों को सड़क की नालियों से जोड़ा जाता था जो बाद में नालों में मिल जाती थी। तो हाँ, ये वाला स्टेटमेंट भी करेक्ट है। क्वेश्चन सही बताइए क्या सही है। हड़प्पा नगरों में बड़ी हलचल हुआ करती थी। इन नगरों में लिपिक भी होते थे जो मोहरों पर लिखते थे और शायद अन्य चीज़ों पर भी लिखते होंगे। ये दोनों ही स्टेटमेंट सही हैं और इसी के अलावा कुछ और बातें ऐड कर लीजिए। इसके अलावा नगरों में शिल्पकार स्त्री पुरुष भी रहा करते थे जो अपने घरों या किसी उद्योग स्थल पर तरह तरह की चीज़ें बनाते थे। लोग लंबी यात्राएं भी करते थे और वहाँ से उपयोगी वस्तु भी लाते थे। तो ये सभी स्टेटमेंट जो आपके सामने नोटेड हैं वो सभी करेक्ट हैं। क्वेश्चन, पुरातत्वविदों को जो चीज़ें हड़प्पा के नगरों से प्राप्त हुई हैं उनमें अधिकतर क्या प्राप्त हुई हैं? अधिकतर पत्थर, शंख, तांबे, कांसे, सोने, चांदी जैसी धातुओं से बनाई गई थी। तांबे और कांसे से औजार, हथियार, गहने और बर्तन बनाए जाते थे। ये दोनों बातें सही हैं या फिर केवल स्टेटमेंट दो ही सही है? बताइए क्या आंसर है। ये दोनों ही स्टेटमेंट सही हैं।
और इसी के साथ नोट कर लीजिए, सोने और चांदी से गहने और बर्तन बनाए जाते थे। यहाँ से मिली सबसे आकर्षक वस्तुओं में से कौन सी वस्तुएं मानी गई हैं? सबसे आकर्षक वस्तुएं मनके, बाट और फलक सबसे ज़्यादा यहाँ पर आकर्षक वस्तुएं माने गए हैं। क्वेश्चन ट्रू और फॉल्स के रिलेटेड पूछे हैं मैंने, बताइएगा। हड़प्पा सभ्यता के लोग पत्थर की मोहरें बनाते थे। हड़प्पा सभ्यता के लोग पत्थर की मोहरें बनाते थे। इन आयताकार मोहरों पर देखिए आपको एक पॉइंट इसमें और मिल गया। मोहरें किस तरह की हैं? यहाँ पर जो पत्थर की मोहरें हैं आयताकार रूप में हैं। इन आयताकार मोहरों पर सामान्यतः किसके चित्र मिले हैं? जानवरों के मिले हैं। क्या ये स्टेटमेंट सही है कि नहीं है? आप मुझे कमेंट बॉक्स में आंसर दीजिए। दूसरा क्वेश्चन, हड़प्पा सभ्यता के लोग काले रंग से डिजाइन किए गए खूबसूरत लाल मिट्टी के बर्तन बनाते थे। तो ये भी एक क्वेश्चन बनता है, कौन से रंग से डिजाइन किए गए खूबसूरत किस प्रकार की मिट्टी के बर्तन बनाए जाते थे? तो क्या सही होगा? दोनों ही स्टेटमेंट सही हैं। हड़प्पा सभ्यता के लोग पत्थर की मोहरें बनाते थे। इन आयताकार मोहरों पर सामान्यतः जानवरों के चित्र मिले हैं। हड़प्पा सभ्यता के लोग काले रंग से डिजाइन किए गए खूबसूरत लाल मिट्टी के बर्तन बनाते थे। तो ये दोनों ही स्टेटमेंट पूरी तरह सही हैं। क्वेश्चन आंसर बताइए। संभवतः सात हजार वर्ष पूर्व फिलिंग द बैंक्स में कपास की खेती होती थी। अब बताइए वो कौन सी जगह थी जहां पर संभवतः सात हजार वर्ष पूर्व कपास की खेती होती थी? तो मेहरगढ़ वो जगह है। संभवतः सात हजार वर्ष पूर्व मेहरगढ़ में कपास की खेती होती थी। और देखिए एक बात याद रखना स्टूडेंट्स, ये क्वेश्चन दूसरे रूप में भी आ सकता है। संभवतः सात हजार वर्ष पूर्व मेहरगढ़ में फिलिंग द बैंक्स की खेती होती थी। अब बताइए चार ऑप्शन है, सही आंसर कपास। क्वेश्चन, मोहनजोदारो से कपड़े के टुकड़ों के अवशेष, चांदी के फूलदान के ढक्कन तथा कुछ अन्य तांबे की वस्तुओं से चिपके हुए मिले हैं। पक्की मिट्टी तथा फेयन से बनी तकलियों सूत कताइयों का संकेत देती हैं। ये दोनों ही स्टेटमेंट सत्य हैं या फिर अच्छा अच्छा कथन, अच्छा हाँ यस, कथन एक और दो सत्य हैं या फिर केवल कथन दो सत्य है, दूसरे नंबर कथन सत्य है। तो क्या सही आंसर होगा? ये दोनों ही स्टेटमेंट सही हैं। और इसके अलावा मैं आपको एक बात नोट करवा दूं, यहाँ पर जो वर्ड प्रयोग हुआ है ना फेयंस, इसका मतलब क्या है ये समझ लीजिए। फेयंस पत्थर और शंख प्राकृतिक तैयार किए जाते थे, लेकिन फेयंस को कृत्रिम तौर पर तैयार किया जाता है। बालू या स्फटिक पत्थरों से चून को गोंद में मिलाकर उनसे वस्तुएं बनाई जाती थीं। उसके बाद उन वस्तुओं पर परत चढ़ाई जाती थी। इस चिकनी परत के रंग प्राय नीले, हल्के समुद्री होते थे। फेयंस से मनके चूड़ियां वाले छोटे बर्तन भी बनाए जाते थे।
क्वेश्चन, कांसा बनाने के लिए तांबे के साथ मिलाई जाने वाली धातु टिन का आयात कहाँ से किया जाता था? कांसा बनाने के लिए तांबे के साथ मिलाई जाने वाली धातु टिन का आयात कहाँ से किया जाता था? सही आंसर होगा आधुनिक ईरान और अफगानिस्तान से किया जाता था। सोने का आयात कहाँ से किया जाता था? आधुनिक कर्नाटक से। और बहुमूल्य पत्थर का आयात कहाँ से किया जाता था? गुजरात और गुजरात, ईरान और अफगानिस्तान से किया जाता था। ये सभी स्टेटमेंट बिल्कुल सही हैं, ये आपसे पूछे जा सकते हैं। कांसा बनाने के लिए तांबे के साथ मिलाई जाने वाली धातु टीन का आयात कहाँ से किया जाता था? आधुनिक ईरान और अफगानिस्तान से। सोने का आयात कहाँ से किया जाता था? आधुनिक कर्नाटक से। बहुमूल्य पत्थर का आयात कहाँ से किया जाता था? गुजरात, ईरान और अफगानिस्तान से। क्वेश्चन, पौधों के अवशेषों से पता चला है कि हड़प्पा के लोग गेहूं, जौ, दालें, मटर, धान और तिल और सरसों उगाते थे। जमीन की जुताई के लिए हल का प्रयोग की नई बात थी। दोनों ही स्टेटमेंट सत्य हैं या दोनों ही बातें गलत हैं? दोनों ही स्टेटमेंट सत्य हैं। इसी के साथ आप नोट कर लीजिए, हड़प्पा के लोग गाय, भैंस और बकरियां पालते थे। बस्तियों के आसपास तालाब और चारगाह होते थे। वाह, और वो लोग क्या करते थे? वे बेर जैसे फलों को इकट्ठा करते थे, मछलियां पकड़ते थे और हिरन जैसे जानवरों का शिकार भी करते थे। क्वेश्चन, कच्छ के इलाके में खदिर खेत के किनारे धोलावीरा नगर बसा था। अब बताइए क्या है ये? इस रूप में पूछा जा सकता था आपसे, ये धोलावीरा नगर कहाँ बसा हुआ था? आपके सामने ऑप्शन होंगे कच्छ के इलाके में, या जैसे भी ऑप्शन बनेंगे वैसे ही पूछा जा सकता था ये क्वेश्चन। तो ये स्टेटमेंट सत्य है। इसी के साथ कुछ बातें नोट कर लीजिए आप धोलावीरा के बारे में। धोलावीरा नगर तीन भागों में बांटा गया था। यहाँ मिले कुछ अवशेषों में हड़प्पा लिपि के बड़े बड़े अक्षरों को पत्थरों में खुदा पाया गया। इन अभिलेखों को संभवतः लकड़ी में जड़ा गया था। यह एक अनोखा अवशेष है क्योंकि आमतौर पर हड़प्पा के लेख मोहर पर मोहर जैसी छोटी वस्तुएं पाए जाते थे, पर यहाँ पर मिले कुछ अवशेषों में हड़प्पा लिपि के बड़े बड़े अक्षरों को पत्थरों में खुदा पाया गया है। इन अभिलेखों को संभवतः लकड़ी में जड़ा गया था। गुजरात की खंबात की खाड़ी में मिलने वाली साबरमती की एक नदी के किनारे बसा लोथल नगर सत्य है कि नहीं है ये बताइए। गुजरात की खंबात की खाड़ी में मिलने वाली साबरमती की एक नदी के किनारे बसा है लोथल नगर, ये स्टेटमेंट सत्य है। और इसी के साथ नोट कर लीजिए, ये जो स्टेटमेंट है उससे रिलेटेड कुछ बातें हैं, नोट कर लीजिए। जहाँ कीमती पत्थर जैसे कच्चे माल आसानी से मिल जाते थे। इस नगर में एक भंडार गृह भी था। इस भंडार गृह से कई मोहरें और मुद्रांकन या मोहरबंदी भी मिले हैं। अब ये मोहरबंदी क्या होता है ये समझ लीजिए। मोहर का प्रयोग सामान से भरे उन डिब्बों या थैलों को चिन्हित करने के लिए किया जाता होगा जिन्हें एक जगह से दूसरी जगह भेजा जाता था, और मोहर की इस छाप को ही मोहरबंदी कहते हैं।
क्वेश्चन, सत्य कथन बताइएगा। लगभग पाँच हजार साल पहले मिस्र, मित्र नहीं है मिस्र है ये, मिस्र, लगभग पाँच हजार साल पहले मिस्र में शासन करने वाले राजाओं ने सोना, चांदी, हाथी दांत, लकड़ी और हीरे जवाहरात लाने के लिए अपनी सेनाएं दूर दूर तक भेजी। इन्होंने बड़े बड़े मकबरे बनाए जिन्हें पिरामिड के नाम से जाना जाता है। राजाओं के मरने पर उनके शवों को इन्हीं पिरामिड में दफनाकर सुरक्षित रखा जाता था। इन शवों को ममी कहा जाता है। ये सभी स्टेटमेंट सही हैं। हाँ, ये सभी स्टेटमेंट करेक्ट हैं। तो इसी के साथ यहाँ आज अपनी क्लास कंप्लीट करते हैं और आशा करते हैं कि आपके लिए काफ़ी ज़्यादा क्लास बेनिफिशियल रही होगी। और इसी के साथ अपनी हम क्लास यहाँ पर आज कंप्लीट करते हैं।